क्यासे हैं आप साथ आपका अपने इचैनल पर स्वागत है मैं कि मिलेशन आपपल आज देखो कल हमारे गडर गेस्ट आयों थे तो यह देखो मूं मिठाही लेकिया थे अब हमारे मिठाही बची हुए अब इसका हम नए तरिके से इस्तिमाल करेंगे मैंने बर्फी रसगुले और आधा लिटर दूद लिया है बसती नहीं चीजों की हमें जरूरत है यह दखो बर्फी हमारी बच गी थी रसगुले तो आप मैं बताती हूं इसका क्या करते है आधा गिल्लो दूद को मैं अच्छी तरह उबाल ले जब तक हमारे दूद उबल र गया है यह दखो हमारा दूद को अच्छी तरह उबल गया है यह दखो यह देखो नहीं छे बर्फी तेपिस इतना प्यालेट डाला है इतना मैंने बचा लिया इसके बाद हम देखते हैं इसको अगा थोड़ी देर बनने रेंगे दूद बर्फी अच्छी तरह पक गया है यह देखो कोई भी लंच नहीं आ रहा है तो दूद अभी भी मुझे पतला लग रहा है यह में दो चल्मच जो बर्फी हमारी बच्ची थी यह भी डाल रहा है अब इसको हम थेज़से बॉयल कर गयते हैं अगर आपके पास बर्फी कम है तो आप मिल्क पाउडर थोड़ा सा गोल के डाल सकते हैं अगर बिल्क पाउडर भी नहीं तो एक ब्रेड पीस के डाल दें वो उसका भी बहुत बड़िया टेस्ट आता बता ही इन चलता ब्रेड भी लगी होगा बल्यों इसमें तो गाड़ सब्सक्राइब नावच यह देखो यह दूद गाड़ा होगी है अब हम गैस बन कर देते कि इसको थंडा ने देते हैं थंडा होगी है फिर में आपको रभी गाड़ी हो गी है यह देखो यह कुछ ऐसे ही लगती है इसमें वह जो बड़ाम ड़ले वे था बर्वी मैं वो प प्रेल queues प्रश में निकल रहा, अगर रस निकल रहा तो उसको निकाल ले उसको निकल यह देखो इसमें मैंने चीनी नहीं डाली रबड़ी में बिल्कुल भी ब हमर इतनी व्यठी थी कि दूद्ल के साथ मिलके भी चीनी इसका डालने की जुरूरत नहीं पड़े यह देखो इसमें मैं थोड़ा सा केवडा डालती हूँ प्वे थोड़ा सा मैंने केसर बिगो के रखा हुआ था यह देखो अब हमारी रस्मलाई त्यार हो गए कितनी बड़िया रस्मलाई है कोई नहीं कह सकता कि गर्में बनी हुई है। जबकि हमने अपना घर की बच्चीय का उस्ख किया कै अगर मेरी वीडियो पसंद आई है। आप पर लाइक करें, शेयर करें। और अगर अभी तब मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल प्लीज सब्सक्राइब करें और इसका आप इसको बनाएं और मुझे बताएं आपका क्या से बना रही है